हाय फ्रेंड्स, Christmas डे आने वाला है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को। हम सबको पता है सांता आते हैं, हमारी विशेज़ को फुलफ़िल करके जाते हैं। और आ, मेरे को याद है हमने पिछले साल भी एक activity की थी Wish सॉक्स वाली, ठीक है। इस साल भी वही सेम activity रिपीट करेंगे हम लोग। एक Wish सॉक्स आप लोग ला सकते हैं एंड ट्वेंटी फोर्थ की रात को, ठीक है, चौबीस तारीख की रात को आप लोग ये काम करोगे। आप लोगों को क्या करना है सबसे पहले, अब क्योंकि एक नया साल शुरू हो जाएगा कुछ दिनों के बाद ही, ठीक है, नए साल पे भी हम एक activity करेंगे, वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। फिलहाल आप लोग ट्वेंटी फिफ्थ के लिए क्या करोगे, अपनी अपनी Wish, जो भी आप लोगों की विशेज़ हैं, जितनी भी विशेज़ हैं, उन सबको एक ब्लैंक पेपर पे रेड कलर के स्केच पेन से लिख दीजिए प्रेजेंट टेंस में, ओके। आप एक लेटर की तरह इसको लिखिए to the Santa, to the Santa करके, और इसके बाद जितनी भी विशेज़ हैं उन सबको प्रेजेंट टेंस में आपने लिखना है। इसके बाद thank you thank you thank you, ठीक है, thank you thank you thank you universe लिख दीजिए या thank you thank you thank you Santa करके लिख दीजिए, जो भी आपको लिखना है। इन सबको लिख करके ये जो पूरा पेपर आपने बनाया है इसको आप उस Wish सॉक्स में डाल देंगे, फोल्ड करके, अच्छे से फोल्ड करके आप उस Wish सॉक्स में डाल देंगे। और ट्वेंटी फोर्थ की रात को आप इस सॉक्स को, ये जो Wish सॉक्स होता है, इस सॉक्स को आप बाहर, अपने घर से बाहर, अगर हम सब अब तो Christmas के लिए इतने एक्साइटेड रहते हैं, सब Christmas ट्री भी बनाने लग गए हैं अपने अपने घरों में, हम सेलिब्रेट भी करते हैं अच्छे से। अगर आपके घरों में आप लोग सेलिब्रेट कर रहे हो, Christmas ट्री बना रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है, उस ट्री पे टांग दीजिए इसको, ठीक है। अगर नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो बाहर आपके घर में जो भी प्लांट्स हैं, ओके, जितने जो भी अच्छे अच्छे प्लांट्स हैं, जो आपको अच्छा लगता है, सबसे अच्छा वाला पौधा जो आपके घर में है, उस पे जा कर के आप इसको टांग देंगे सॉक्स को और रात भर के लिए छोड़ देंगे, ठीक है। अगर बाहर है तो बाहर टांग दीजिए, अगर आपने Christmas ट्री अपने घर के अंदर बना रखा है तो आप अंदर ही इस Wish सॉक्स को उस प्लांट में, मतलब इस सॉक्स को रात भर किसी ना किसी पौधे पे लगे होना चाहिए, ठीक है। प्लांट्स हमें पता है सब लिविंग बीइंग्स हैं, सब लिविंग क्रिएचर्स हैं, और जब हम अपनी Wish प्रेजेंट टेंस में बोल करके टांग रहे हैं, और क्योंकि उस दिन डिवाइन पावर्स हैं, हम जानते हैं कि सांता आते हैं, चाहे वो हमारी आ, हम हम मानते हैं जो भी है, कितना सच है कितना झूठ है नहीं पता, लेकिन सारी चीज़ें हमारे विश्वास के ऊपर है। हम क्यों कर, क्योंकि एक हाई वाइब्स में होंगे उस दिन, क्योंकि सेलिब्रेशन है, सब खुश होते हैं, खुशियों के साथ जब अपनी अपनी विशेज़ को प्रेजेंट टेंस में करके उस Wish सॉक्स में डाल के आप जब टांग दोगे तो यस ज़रूर मैनिफेस्ट होगा, हंड्रेड परसेंट मैनिफेस्ट होगा, एटलीस्ट वो खुशी तो मिलेगी आप लोगों को, ठीक है। सो, ज़रूर कीजिएगा ये activity, और सब लोग फैमिली के जितने मेंबर्स हैं सबको बोलिए अपने अपने Wish सॉक्स बनाएं, एक ही Wish सॉक्स में सब ना डालें प्लीज़, अपने अपने Wish सॉक्स अलग अलग ला करके और सब अपने अपने Wish सॉक्स में अपनी अपनी विशेस की एक पूरी अच्छी सी लिस्ट बना लीजिए, रेड कलर के स्केच पेन से लिख के उसे डेकोरेट कर दीजिए, एक लेटर की तरह आप सांता को लिख रहे हैं, उसमें अच्छे से उसको फोल्ड करके उसको रख दीजिए। अगले दिन सुबह ट्वेंटी फिफ्थ की सुबह जब होगी तो आप उस सॉक्स को वहीं रहने दीजिए, ट्वेंटी फिफ्थ को भी मत उठाइए। ट्वेंटी फोर्थ को आपने टांगा है, रात भर रहेगा, ट्वेंटी फिफ्थ को भी रहने दीजिए। ट्वेंटी सिक्स्थ की सुबह आप उस सॉक्स को वहाँ से निकाल सकते हैं। अब ये जो आपने पेपर बनाया है जिस पे आपने अपनी विशेज़ लिखी हैं, आप चाहें तो इसे रख सकते हैं अपने पास। अगर आप लोगों को है कि नहीं हम नहीं रखना चाहते, कोई देख ना ले, तो आप इसे डिस्पोज कर सकते हैं। डिस्पोज करके ये जो पेपर के टुकड़े हैं इसे किसी पौधे में, मिट्टी में ही डाल दीजिए, ठीक है। सो, बहुत इजी है इसको करना और बहुत एक्साइटिंग भी लगेगा आप लोगों को, बहुत हैप्पी फील करोगे आप लोग जब अपनी अपनी विशेज़ के लिए Wish सॉक्स में आप लोग डालोगे। अभी तक हम देखते थे Wish सॉक्स टंगे हुए, इसका क्या मतलब है कुछ कुछ इतना पता ही नहीं था। अब इसे यूज़ करना शुरू कीजिए। Wish सॉक्स या तो बाहर से लेके आइए, या अगर आपके पास कोई, आप घर में खुद बना सकते हैं Wish सॉक्स, कोई पेपर से या किसी तरह से कोई डीआईवाई कर सकते हैं तो प्लीज़ कीजिए, बहुत अच्छा है वैसा करके। एंड यस, सांता से अपनी अपनी विशेज़ के लिए ब्लेसिंग्स मांगिए, हैप्पी रहिए and merry Christmas to all of you, happy Christmas to all of you. And नए साल के नए टेक्निक के साथ मिलेंगे। नए साल में हम किस तरह से पूरे साल के लिए अपनी अपनी विशेज़ के लिए क्या क्या कर सकते हैं, किस तरह से अपनी Wish Manifest कर सकते हैं। So that's all guys, thank you so much, God bless you all, stay positive, stay safe.